पानापुर सारण लॉकडाउन में पानापुर में चोरों का आतंक काफी बढ़ गया है चोरी की लगतार हो रही घटनाओं से लोग काफी सहमी है पुलस प्रिशासन के प्रती काफी नाराजगी है लोगों का आरोब है अगर पुलिस पेट्रोलिंग सही तरीके से हो तो चोरी के घटनाएं नहीं होंगी आपको बता दे भी तीरात्री अग्याच चोरों ने थानक शेतर के दो अलग अलग गाउं के दो घरों को निशाना बना कर नगदी सहीत लाग पो रुपिय मुल्य की सावान की चोरी कर डाली घटना की जानकारे पेडिक परिवारों को तब हुई जब सुभे घर की महिलायत जागी घर के खुले दर्वाजे देख उनके होशुड गए घटना की जानकारे मिलते ही गुरवार की एहले सुभे स्थाने की पुलिस मौके पर पहुची है वह मामले की चानवीर में जुटी है मिली जानकारी के नुसार धेनू की गाउं निवासी महातम राय के घर के लोग छट पर सोई थे इसी विच अग्यात चोरों ने घर की चार दिवारी के रास्ते घर में प्रवेश कर गए घर में रखे बक्से को तोड़ कर उसमें रखे नगदी आभूशन कपड़े सहीत अन्य सामान की चोरी कर डाली दोसरी घटना खजुरी गाउं की बताई जा रही है जहां चोरों ने सतियंद्र राय के घर में छट के सहारे प्रवेश कर आभूशन नगदी सहीत करीब दो लाख रुपीय मुले के सामान की चोरी कर ली पेड़ी सतियंद्र राय ने बताया बेटी की शादी जून महीने में ही 20 तारी को होनी है जिसकी सारी तैयारी कर ली गई उन्होंने बताया घर में शादी को लेकर घर की रंगाई कुताई का कारे चल रहा था इसी दोरान बुधवार को मजदूर घर के बाहर सीड़ी छोड़ दिये थे चोरों ने उसी सीड़ी के सारे घर में प्रवेश कर लगबग 2 लाख रुपीय मुले के जेवर सहीत अन्य सामान की चोरी कर ली आरपी भारत के लिए रमेश मेश्र की रिपो पानापुर निर्मान का भरोजा लालस्टी ग्यम्टी बार्स हर निर्मान के लिए उप्योग लालस्टी ग्यम्टी बार्स रिष्टा पजबूती